चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 में हमने इंटीग्रेट करना है x plus one product with x plus log x का whole square divided by x का विद रिस्पेक्ट टू x, इसलिए यहां पर dx लिखा हुआ है। तो हमने इस फंक्शन का इंटीग्रेशन करना है विद रिस्पेक्ट टू x। हम डायरेक्टली इसका इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, ये अभी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है तो हम इसका डायरेक्टली इंटीग्रेशन नहीं कर सकते। पहले हम इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद में हम सब्स्टिट्यूशन मेथड से इसका इंटीग्रेशन करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम सबसे पहले इसको नोट डाउन करेंगे, x प्लस लॉग x का होल स्क्वायर, इसको हमने पहले नोट, नोट डाउन कर लिया। अब यहां पर रह गया x प्लस वन, तो इसको यहां पर लिख लेंगे, इसके नीचे हम डिवाइड में x को लिख लेंगे, ठीक है। तो हमने इसको यहां पर आगे लिख लिया, इसको यहां पर हमने पीछे लिख लिया, डिवाइड में x है इसको यहां पर हमने नीचे लिख लिया, आगे है dx तो लगाएंगे यहां पर dx। अब देखिए हमने इंटीग्रेशन करना है x प्लस लॉग x का होल स्क्वायर। अब देखिए यहां पर, यहां पर हमारे पास में है x plus one upon x, ठीक है, हम इसको लिखेंगे x upon x plus one upon x, तो x अपॉन x हो जाएगा हमारा वन, फिर है प्लस, फिर आएगा वन अपॉन एक्स। तो हमने इसको जो है इस प्रकार से यहां पर लिख लिया, ठीक है। आगे है dx तो लिखेंगे dx। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको ना, अब हम इसको t सपोज करेंगे, तो हम इसको t सब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है। तो लिखते हैं लेट, अब हम सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाने जा रहे हैं तो हम इसको t सब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा है x प्लस लॉग x, इसको हम t सपोज करेंगे, ठीक है। अब हम इस इक्वेशन का ना डिफरेंशिएशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, तो हम लिखते हैं on differentiation, on differentiating with respect to x, तो हम इस इक्वेशन का ना डिफरेंशिएशन करने जा रहे हैं with respect to x। x का rif-, uh, differentiation with respect to x हमारा हो जाएगा वन, ठीक है, फिर है प्लस लॉग x का differentiation with respect to x होता है वन अपॉन एक्स, ठीक है, एंड यहां पर हमारे पास में t है, इसका differentiation with respect to x हो जाएगा dt by dx, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम dx को क्रॉस में यहां पर ऊपर लेकर के जाएंगे एंड इसको यहां पर नीचे ले आएंगे, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड को हम dt के नीचे ले आएंगे, dx को क्रॉस में यहां पर ऊपर ले आएंगे, हाँ, तो dx तो इस तरफ आ जाएगा एंड अब dt के नीचे हो जाएगा one plus one upon x. अब देखिए यहां पर हमारे पास में dx का वैल्यू आ गया dt upon one plus one upon x. हम dx की इस वैल्यू को ना यहां पर सब्सटीट्यूट करेंगे, dx का जो ये वैल्यू है इसको यहां पर डालेंगे, ठीक है। एंड इस पूरे फंक्शन को भी हम t में कन्वर्ट कर लेंगे, फिर उसके बाद में हम इंटीग्रेशन करेंगे। हम सब्सटीट्यूशन मेथड में इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो चलिए यहां पर आते हैं, क्योंकि यहां पर हमने इंटीग्रेशन करना है, तो हमने इंटीग्रेशन करना है। अब देखिए यहां पर सबसे पहले हमको ब्रैकेट के भीतर दिखाई दे रहा है x plus log x, x plus log x को हमने t सपोज किया है, तो इसकी जगह पर आएगा t, ठीक है। तो यहां पर t आ जाएगा, इस पर स्क्वायर पावर है तो यहां पर भी स्क्वायर लग जाएगा, t पर भी स्क्वायर लग जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर हमारे पास में है one plus one upon x, ठीक है। अब देखिए यहां पर है dx, dx का वैल्यू यहां पर हमारे पास में है dt upon one plus one upon x, तो इसको यहां पर लिख लेंगे dx की जगह पर, तो आएगा dt upon one plus one upon x, है ना। इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तब हमारे पास में रह जाएगा integration of t square d t. तो अब हमने यहां पर टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन करना है विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है। अब देखिए आपने याद रखना है कि इंटीग्रेशन ऑफ x की पावर n होता है with respect to x, x की power n plus one upon n plus one. तो इस फॉर्मूले से टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा टी की power two plus one upon two plus one. अब देखिए हमारे फंक्शन का इंटीग्रेशन हो चुका है, तो अब हम यहां लगाएंगे सी, कॉफिशिएंट ऑफ इंटीग्रेशन को यहां पर हम सी को लगा लेंगे, ठीक है। जब इंटीग्रेशन हो जाता है तो हम सी को यहां पर लगा लेते हैं, ठीक है। अब देखिए इंटीग्रेशन हो चुका है, लेकिन हमारा इंटीग्रेशन टी में आ रहा है, जबकि हमारा जो ओरिजिनल फंक्शन है ये एक्स में है, तो हम टी की जगह पर एक्स को पुट अप करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हम टी को एक्स में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए जो हमारा टी है वो है x प्लस लॉग एक्स, तो टी की जगह पर आएगा x प्लस लॉग एक्स, ठीक है। इस पर पावर हो जाएगा टू प्लस वन, यहाँ पर टू प्लस वन पावर है तो यहाँ पर थ्री पावर हो जाएगा, है ना। टी की जगह पर हमने लिख लिया x प्लस लॉग एक्स, इस पर पावर है टू प्लस वन तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री पावर, नीचे भी है टू प्लस वन तो ये हो जाएगा थ्री, आगे प्लस में है सी, है ना। तो देखिए यहाँ पर हमारा इंटीग्रेशन कंप्लीट हो गया। तो जो ये फंक्शन हमको गिवन था इसको हमने, इसको हमने इंटीग्रेट कर लिया यहाँ पर, तो ये आ गया हमारे थर्टी सिक्स क्वेश्चन का फाइनल आंसर।